नमस्कार दोस्तों, सोलर एनर्जी फॉरएवर में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूटीएल कंपनी के गामा प्लस सोलर पीसीयू के बारे में। ये यूटीएल कंपनी का सबसे पॉपुलर सोलर पीसीयू है और इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि ये जो सोलर पीसीयू है ये MPPT technology के साथ में आता है और ये सबसे सस्ता MPPT सोलर पीसीयू है अभी तक का। दूसरी किसी भी कंपनी में आपको आठ से नौ हज़ार रुपये के रेंज में MPPT सोलर इन्वर्टर देखने को नहीं मिलता है। और जो यूटीएल कंपनी है इसके अंदर, इस सीरीज़ के अंदर सिर्फ ये एक ही मॉडल है। इसके अलावा जो इनकी दूसरी सीरीज़ है, गामा हो गई, अल्फ़ा हो गई, सिग्मा हो गई, इनमें आपको अलग अलग रेंज के सोलर पीसीयू देखने को मिलते हैं। लेकिन जो गामा प्लस सीरीज़ है इसमें आपको एक ही मॉडल देखने को मिलता है, वो भी एक के वी ए का है। और इसमें दो वेरिएंट आते हैं, एक बारह वोल्ट का और एक चौबीस वोल्ट का। एक के ऊपर आपको एक बैटरी लगानी पड़ती है और दूसरे पर आपको दो बैटरियाँ लगानी पड़ती है। तो यहाँ पे आप के ऊपर टोटली डिपेंड करेगा कि आप इनमें से कौन सा मॉडल खरीदना चाहेंगे। अगर आपका बजट अच्छा है तो आप दो बैटरी वाला मॉडल ले सकते हैं, जिसमें आपको जो बैटरी बैकअप है वो डबल मिलता है। और अगर आपका इतना अच्छा बजट नहीं है तो आप सिंगल बैटरी वाला भी सोलर पीसीयू ले सकते हैं। तो इसके प्राइस के बारे में मैंने आपको आइडिया दे दिया कि आपको आठ से नौ हज़ार रुपये के बीच में मिल जाता है। आप इसे ऑनलाइन खरीदेंगे तो शायद ये नौ से दस हज़ार रुपये में मिलेगा और अगर आप लोकल मार्केट में खरीदेंगे तो लगभग आठ हज़ार रुपये में आपको ये मिल जाता है। इसके ऊपर आप चला सकते हैं लगभग सात सौ से आठ सौ वोट तक का लोड। और मैं यही कहूँगा कि जिसको छः सौ वोट तक का लोड चलाना है उसके लिए ये सोलर पीसीयू बिल्कुल बेस्ट रहेगा। और इसके ऊपर आप लगा सकते हैं एक किलो वोट तक के solar panel. और Voc रेंज की बात करें तो इसके अंदर आपको 45 वोल्ट की Voc रेंज मिलती है, यानी कि इसके ऊपर आप छत्तीस सेल, साठ सेल और बेहतर सेल वाले solar panel लगा सकते हैं। लेकिन मेरी राय यही रहेगी कि आप इसके ऊपर बेहतर सेल वाले पैनल का उपयोग करें, क्योंकि वो आपको एक तो सस्ते मिलेंगे और आप इसके ऊपर 330 वोल्ट के तीन पैनल लगाकर ही काम चला सकते हैं। क्योंकि 330 वोल्ट के अगर आप तीन पैनल लगाएंगे तो आपके जो जगह की बचत भी हो जाती है। और अगर आप लगाते हैं 250 वोट या 200 वोट के पैनल, उसमें आपकी जो जगह है वो ज़्यादा यूज होगी, साथ में ही जो उसका प्राइस है वो ज़्यादा हो जाता है। क्योंकि आपको पता है solar panel का जो प्राइस होता है वो पर वोट के हिसाब से होता है और जितना छोटा पैनल आप लेते हैं उतना ही महंगा आपका वो पड़ता है। तो यहाँ पे मेरी राय यही है कि आप बेहतर सेल वाला solar panel खरीदें और 330 वोट के आप तीन पैनल इसके ऊपर कनेक्ट कर सकते हैं और तीनों पैनल आपको पैरेलल में कनेक्ट करने होंगे। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि आपको solar panel के जो कनेक्शन है वो कैसे करने हैं। इसके अलावा ये जो सोलर पीसीयू है ये Pure Sinewave आउटपुट वाला पीसीयू है और इसके ऊपर आपको दो साल की वारंटी भी मिलती है और एक महीने की आपको कंपनी गारंटी देती है कि अगर एक महीने के अंदर इसके अंदर कोई भी दिक्कत आ जाती है तो बिल्कुल आप इसे आप तीस दिन के अंदर इसे वापस रिटर्न करके अपने पूरे पैसे वापस ले सकते हैं।
और इसके अंदर आपको प्रियोरिटी मोड मिलते हैं, जैसे कि पीसीयू मोड, हाइब्रिड मोड और स्मार्ट मोड। इसके बारे में पहले मैंने डिटेल में आपको बताया है। तो इन तीनों ही मोड का जो इस्तेमाल है वो अलग अलग जगह के लिए किया जाता है। जैसे कि अगर आप इसके अंदर पीसीयू मोड को इनेबल कर देते हैं तो इसमें जो पावर यूज़ करने की प्रायोरिटी होती है वो सबसे पहले सोलर पे होती है, फिर बैटरी पे होती है और फिर ग्रिड पे होती है। अगर आपका लोड आपके solar panel से आने वाली पावर से कम चल रहा है तो जो पूरी की पूरी पावर है वो solar panel से ली जाएगी और बाकी जो पावर बचती है उसे बैटरी को चार्ज करने के लिए उपयोग किया जाएगा। लेकिन अगर आपका जो लोड है वो solar panel से आने वाली पावर से ज़्यादा हो जाता है तो इस कंडीशन में जो एक्स्ट्रा पावर है वो पहले बैटरी से लेगा और अगर आपकी बैटरियाँ डाउन हो जाती है तो वो ग्रिड से लेगा। तो ऐसे पीसीयू मोड काम करता है। ऐसे ही स्मार्ट मोड है। इसमें स्मार्ट मोड में क्या होता है कि जो सबसे पहले प्रायोरिटी रहती है वो सोलर पे रहती है और फिर ग्रिड पे आती है और फिर बैटरी पे आती है। तो ये वहाँ के लिए बिल्कुल स्टेबल रहता है जहाँ पर जो पावर कट है वो कम रहता है और रात के समय में आपको बैटरी बैकअप की आवश्यकता पड़ती है तो वहाँ पे आप स्मार्ट मोड का उपयोग कर सकते हैं। और हाइब्रिड मोड वहाँ के लिए होता है जहाँ पर जो पावर कट है वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, यानी कि दिन के समय में काफ़ी कम इलेक्ट्रिसिटी जहाँ पे आती है वहाँ पर आप हाइब्रिड मोड का उपयोग करेंगे, जिससे कि जो प्रायोरिटी है वो ग्रिड से रहेगी और फिर सोलर से और फिर बैटरी पे। तो जो आपका लोड चलता है सबसे पहले वो ग्रिड से चलेगा और और solar panel से आने वाली जो पावर है उससे आपकी बैटरियाँ चार्ज होती रहेंगी। अगर ग्रिड नहीं है तब आपका जो लोड है वो सोलर से और बैटरी से चलेगा। तो ऐसे आप इन तीनों ही मोड का उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मोड आपके लिए स्टेबल रहता है उसका उपयोग आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसे आईटी लोड के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कंप्यूटर और प्रिंटर जैसे लोड को चलाने के लिए उपयोग कर सकते हैं। इसके अंदर इसकी भी सेटिंग दी गई है और ये जो जनरेटर होता है उसके साथ में भी कंपेटेबल है, उसके साथ में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और सामने की तरफ आपको जो स्क्रीन दी जाती है उसके ऊपर आप इसके अंदर जो सेटिंग है वो कर सकते हैं। और पीछे की तरफ अगर आप देखते हैं तो इसमें आपको एक आउटपुट पोर्ट मिलती है और फ्यूज़ मिलता है और बैटरी और मेन सप्लाई की वायर मिलती है और साथ में ही आपको यहाँ पे solar panel लगाने के टर्मिनल मिलते हैं। तो ऐसा कुछ आपको ये देखने को मिलता है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर इसके बारे में आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।